एलजेपी में बिहार संसदीय बोर्ड की बैठक दिल्ली में हुई है। आखिरकार क्या कुछ तय हुआ है, क्योंकि JDU और एलजेपी के बीच काफी खींचतान है। जी हाँ, आइए हम आपको बताते हैं क्या कुछ तय हुआ है। नमस्कार, मैं हूं अभिषेक तिवारी, आप देख रहे हैं Bihar Ke Sath. दरअसल Bihar Ke Sath क्या हो रहा है, एनडीए की सरकार है और एनडीए में घमासान है। JDU और एलजेपी के बीच काफी खींचतान है। अब ऐसे में आज एलजेपी के तरफ से संसदीय बोर्ड की बैठक बुलाई गई थी। बिहार संसदीय बोर्ड की बैठक में तमाम जो हम स्क्रीन पर आप, आपको दिखा रहे हैं, तमाम लोग सम्मिलित हुए थे और इसमें बहुत अहम मुद्दे पर निर्णय लेना था। लेकिन अब भी कुछ ऐसे निर्णय हैं जो सामंजस्य की स्थिति में है, अब भी कुछ क्लियर नहीं किया गया है। लेकिन सबसे बड़ी बात तो यह है कि इस खींचतान के बीच Chirag Paswan ने एक बार फिर से अपने तमाम नेताओं के साथ प्रवक्ता और पार्टी के कार्यकर्ताओं को हिदायत दे दिया है कि एनडीए को लेकर कोई किसी तरीके का बयानबाजी नहीं करेगा, यानी जो भी करना होगा Chirag Paswan अब खुद करेंगे। Chirag Paswan लगातार पत्र जारी करते हुए सीएम नीतीश पर सवाल खड़े करते रहे हैं। आखिरकार इसके आड़ में Chirag Paswan क्या साबित करना चाहते हैं, ये तो Chirag Paswan ही बताएंगे। लेकिन फिलहाल सीटों के बंटवारे को लेकर के संसदीय बोर्ड की बैठक में अब सूत्रों के हवाले से जो खबर आ रही है वो खबर यह है कि एलजेपी पूरे बिहार में विधानसभा सीटों पर तैयारी करने लगी है। सबकी सूची मांगी गई है, जिनकी जिम्मेदारी बिहार विधानसभा चुनाव की है उन लोगों से तमाम सीटों पर उम्मीदवारों की एक सूची मांगी गई है, जिसमें यह तय किया जाएगा कि 243 सीटों के लिए हमारे पास नेता अवेलेबल है या नहीं, किन की जिम्मेदारी है यह भी आगे बताएंगे। लेकिन सबसे बड़ी बात और वाजिब बात तो यह है कि Chirag Paswan का यह मानना है कि पत्रों के जरिए हम सीएम को अवगत कराने की कोशिश कर रहे हैं कि बिहार में किस प्रकार की अभी खामियां हैं, हमारे सरकार के द्वारा किस तरीके से बिहार की खामियों को दूर किया जा सकता है। वैसे बिहार में आगामी बिहार विधानसभा चुनाव के मद्देनजर सीटों की बातचीत पर लगभग राय बिहार संसदीय बोर्ड के मेंबरों के द्वारा यही दिया गया है कि बिहार में 243 सीटों के लिए हमें सूची तैयार कर लेनी चाहिए, कभी भी कुछ भी हो सकता है। अब देखने वाली बात है आखिरकार 243 सीटों पर एलजेपी क्यों सूची तैयार करने में लगी है। यह आने वाला वक्त बताएगा कि आखिरकार किस रणनीति के तहत बिहार विधानसभा चुनाव में काम करना चाहती है एलजेपी। एनडीए के साथ रहेगी या फिर एनडीए से मोहमाया तोड़ लेगी। फिलहाल जिस प्रकार से अभी खबरें निकल कर आ रही है, सूत्रों की माने तो 243 सीटों पर तैयारी एलजेपी ने शुरू कर दी है। इस खबर में इतना ही। आगे की खबरों के लिए बने रहें Bihar Ke Sath, क्योंकि Bihar Ke Sath क्या कुछ चल रहा है, बिहार में विधानसभा का चुनाव भी होना है, तो तमाम गतिविधियां लेकर हम आप तक पहुंचते रहेंगे। इसके लिए अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर एक खबर हम आप तक पहुंचा पाने में सक्षम हो सके। नमस्कार।